जकर्याह बहुश्यवक्ता की पुस्तक अध्याएक जकर्याह बहुश्यवक्ता की पुस्तक अध्याएक दाराराजा के दूसरे वर्ष के आठवे महिने में यहोवा का यहवचन जकर्याह बहुश्यवक्ता के पास जो बेरिक्याह का पुत्र और इद्दो का पोता था इसलिए तू इन लोगों से कहा कि सिनाओ का यहवा यो कहता है कि तुम मेरी और फिरो, सिनाओ के यहवा की यही वानी है, तब मैं तुम्हारी और फिरूंगा, सिनाओ के यहवा का यही वचन है, अपने पुर्खाव के समान न बनो, उनसे तो अगले भविश्वक्ता यह पुकार पुकार कर कहते थे कि सिनाओ का यहवा यो कहता है, यह अपने बुरे मार्गों से और अपने बुरे कामों से फिरो, परंतु उन्होंने न तो सुना और न मेरी और ध्यान दिया, यहवा की यही वानी है, तुमारे पुर्खा कहा रहे, और भविश्वक्ता क्या सदा जीवित रहते हैं, परंतु मेरे वच्चन और मेरी आग्याए, जिनको मैंने अपने दास नबियों को दिया था, क्या वे तुमारे पुर्खाओं पर पूरी नव हुई, तब उन्होंने फिर कर कहा, कि सिराओं के यहवास ने हमारे चाल चलन और कामों के अनुसार हमसे जैसा व्यवार करने को कहा था, वैसा ही उसने हमको बदला दिया है, दारा के दूसरे वर्ष के शबात नाम ग्यारवे मैने के चौबिसवे दिन को जकरियाह नभी के पास जो बेरे क्याह का पुत्र और इद्दो का पोता है, यहवा का वचन यो पहुचा, कि मैंने रात को सुपन में क्या देखा, कि एक पुरुष लाल घुड़े पर चड़ा हुआ, उन मेहंदियों के बीच खड़ा है, जो नीचे स्थान में है, और उसके पीछे लाल और सुरंग और श्वेद घुड़े भी खड़े है, तब मैंने कहा कि हे प्रभू, मेरे प्र फिर जो पुरुष मेंदियों के बीच खड़ा था, उसने कहा, यह वे है जिनको यहवा ने पुरुथवी पर सेर अर्थाद घुमने के लिए भेजा है, तब उन्होंने यहवा के उस दूट से जो मेंदियों के बीच खड़ा था, कहा कि हमने पुरुथवी पर सेर किया है, और क्या देखा कि सारे पूठ्व में शान्ती और चैन है तब यहवा के दूठ ने कहा हे सिनाओ के यहवा तू जो यरुशलेम और यहुदा के नगरों पर सत्तर वर्ष से क्रोधित है सो तू उन पर कब तक दयार न करेगा और यहवा ने उत्तर में उस दूठ से जो मुझसे बाते करता था अच्छी अच्छी और शान्ती की बाते कही तब जो दूठ मुझसे बाते करता था उसने मुझसे कहा तू पुकार कर कहा कि सेनाओ का यहवा यो कहता है कि मुझे यरुशलेम और सियोन के लिए बड़ी जलन ह और जो जातिया सुक से रहती है, उनसे मैं क्रोधित हूँ, क्योंकि मैंने तो थोड़ा सा क्रोध किया था, परंतु उन्होंने विपत्य को बढ़ा दिया, इस कारण यहोवा यो कहते हैं कि अब मैं दया करके यरुशलेम को लवटाया हूँ, मेरा भवन उसमें बनेगा, और यरुशलेम पर नापने की डोरी डाली जाएगी, सेनाओ के यहोवा की यही वानी है, फिर यह भी पुकार कर कहा, कि सेनाओ का यहोवा यो कहता है, कि मेरे नगर फिर उत्तम वस्तूर से भर जाएंगे, और यहोवा फिर सियोन को शान्ति देगा, और यरुशलेम को फिर अखे उठाए, तो क्या देखा, कि चार सिंग है, तब जो दूत मुझसे बाते करता था, उससे मैंने पुछा कि यह क्या है, उसने मुझसे कहा, यह वे ही सिंग है, जिन्होंने यहुदा और इस्रायल और यरुशलेम को तित्तर बित्त किया है, फिर यहोवा ने मुझे चा लोहार दिखाए, तब मैंने पुछा कि यह क्या करने को आए है, उसने कहा कि यह वे ही सिंग है, जिन्होंने यहुदा को तित्तर बित्तर किया, कि कोई सिर न उठा सके, परंतु यह लोग उन्हें भगाने के लिए और उन जातियों के सिंगों को काड़ डालने के लिए आय आये थे.